हेलो दोस्तों, मैं हूं गौरव एंड पिछले वीडियो के अंदर अपन ने डेटा सोर्स यूज़ करके अपन ने ये आईडी निकाल लिया था, राइट। एंड इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं कि अपन इस आईडी को कैसे यूज़ कर सकते हैं अपने पुराने वाले प्रोजेक्ट के साथ, राइट। तो मैंने मेरा यहाँ पे प्रोजेक्ट ओपन कर रखा है, यहाँ पे provider dot T F file ये है and variable dot T F file ये है, राइट। मैं यहाँ पे एक वेरिएबल और बना देता हूँ, वेरिएबल, और यहाँ पे मैं दे देता हूँ इमेज अंडरस्कोर नेम, ठीक है। और इसका जो टाइप रहेगा वो रहेगा स्ट्रिंग। एंड एक चीज़ और, आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन भी दे सकते हो, बट ठीक है मैं नहीं दे रहा। एंड इमेज नेम अपन यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। एंड अपन Terraform dot T F var open करते हैं और उसके अंदर अपन ये इमेज नेम डिफाइन कर देते हैं। कंट्रोल सी किया मैंने इसको यहाँ से and Terraform dot T F var, control V equal to, अभी यहाँ पे इमेज का नेम क्या देना है, तो अपन ने लास्ट वीडियो में जो कोड लिखा था मैं उस कोड को ओपन करता हूँ। यहाँ पे L S cat provider dot T F, ये अपनी इमेज का नेम था, मैं इस नेम को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी, ये अपनी इमेज का नेम है। अब बात करते हैं कि अपन को डेटा सोर्स यूज़ करना है, ये पूरा का पूरा डेटा सोर्स यूज़ करना है, राइट। तो मैंने ये भी पूरा का पूरा कोड कॉपी कर लिया एंड इसको अपन इंस्टेंस डॉट टी एफ के अंदर डाल देते हैं, राइट। तो ये अपना इंस्टेंस डॉट टी एफ था एंड इसी के अंदर अपन डेटा सोर्स यूज़ करने वाले हैं, तो मैं इसको दे देता हूँ इस जगह पे ऊपर ही ऊपर, ठीक है। इस इमेज का नेम यहाँ पे क्या आएगा, ये नेम आएगा यहाँ पे dollar sign var dot image underscore name, right. बाकी ये चीज़ भी आप एज ए वेरिएबल ले सकते हो, बट अभी के केस में मैं केवल ये एक चीज़ वेरिएबल ले रहा हूँ, ठीक है। आप ओनर का नेम भी वेरिएबल ले सकते हो। चलिए, आप ये सारे काम I think अब आप कर सकते हो। अपन नीचे चलते हैं कॉन्सेप्ट की साइड। अब यहाँ पे जब इमेज आईडी आएगा तो इमेज आईडी आपको क्या डालना है, यहाँ पे आपको ये इमेज आईडी डालना है, ये आउटपुट में जो अपन ने प्रिंट करवाया था। Clear, control shift C and control V, right. अब आपको यहाँ पे इमेज आईडी भी आ गया। अब आप देखिए आपके वेरिएबल्स के अंदर मैंने इमेज आईडी का कॉलम पूरा का पूरा हटा देता हूँ यहाँ से, अब इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और Terraform dot T F var से भी अपन इमेज आईडी हटा देते हैं, इसकी भी ज़रूरत नहीं है अब अपन को। अब अपने को केवल इमेज नेम था जो अपन ने यहाँ पे दे रखा है। तो अब क्या है, इस इमेज की अगर कुछ भी आईडी हो तो अपने को कोई वो नहीं है, अपने को जो इमेज मिलेगी वो इस डेटा सोर्स के हिसाब से मिल जाएगी। यहाँ पे अपन ने जो फिल्टर लगाए हैं, लाइक उसका ओनर ये होना चाहिए था, इमेज का नेम भी ये होना चाहिए था जो अपन ने उधर टी एफ वॉर के अंदर डिफाइन किया है, Terraform dot T F var के अंदर। और जो इमेज रहेगी उसका root device type E B S होना चाहिए एंड वर्चुअलाइजेशन टाइप जो है वो एच वी एम होना चाहिए। अब इतना होने के बाद में अब अपन टेराफॉर्म प्लान कमांड चला के देख लेते हैं, चल रही है या नहीं चल रही। या फिर सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि मेरे को ज़रूरत नहीं होगी तो भी मैं कमांड चला चला के आपको दिखाऊंगा, जिससे एट द एंड आपको पता रहेगा कि कौन सी कमांड क्या काम करती है, लाइक टेराफॉर्म वैलिडेट, फिर Terraform F M T and Terraform init तो अपन सबसे पहले चलाते ही हैं। तो अपना जो कॉन्फ़िगरेशन है वो वैलिड कॉन्फ़िगरेशन है, टेराफॉर्म एफ एम टी, राइट। अपना जो कोड था वो वेल फॉर्मेटेड हो चुका है, राइट। चलिए टेराफॉर्म प्लान कमांड चला के देख लेते हैं। एंड टेराफॉर्म प्लान के अंदर मैं किस चीज़ में सबसे ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ, मैं इंटरेस्टेड हूँ इमेज आईडी के अंदर, राइट। एंड एक चीज़ और जो मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा, पहली चीज़ तो ये कि अपन ने ये जो कमांड चला रहे हैं ये गलत फोल्डर के अंदर चला रहे हैं, ठीक है। तो सी डी डॉट डॉट करता हूँ A W S first instance and यहाँ पे जाके चलाता हूँ दोनों कमांड, ठीक है दोस्तों। तो अपन ने वैलिडेट भी चला लिया A W S first instance वाले प्रोजेक्ट के अंदर and Terraform F M T command भी चला लिया है। अब अपन टेराफॉर्म प्लान कमांड चलाते हैं और देखते हैं कि अपने को क्या दिखता है प्लान के अंदर, जो इंस्टेंस दिखेगा उसका इमेज आईडी क्या रहेगा, राइट। चलिए तो टेराफॉर्म प्लान कमांड चल गई है और अभी मैं देखता हूँ इमेज आईडी जहाँ पे अपने को इंस्टेंस की डिटेल्स मिलेगी। तो ये सारी की सारी इंस्टेंस की डिटेल्स है, राइट। एंड ये रहा अपना इमेज आईडी, राइट। तो अपने को इमेज आईडी कहाँ से मिल गया, ए डब्ल्यू एस से मिल गया, जबकि अपन ने कुछ भी नहीं डाला था वहाँ पे, राइट। अपन ने केवल नेम डाला था और फिल्टर्स लगा दिए थे कि भाई हमको किस कौन सी इमेज चाहिए। तो दोस्तों टेराफॉर्म अप्लाई कमांड चला के देख लेते हैं अभी अपन। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो अपना जो ए डब्ल्यू एस का जो इंस्टेंस था वो क्रिएट हो चुका है, अपना पूरा का पूरा टेराफॉर्म प्लान जो था वो सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो चुका है, राइट। तो सिंपल सा, अब, अब देखो आपको कहीं पे इमेज आईडी डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी, क्लियर। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, अगली वीडियो में अपन बात करने वाले हैं टेराफॉर्म कॉन्फ़िगरेशन के बारे में, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।